तो त्योहारों पे हमने बड़े स्पॉन्जी रसगुल्ले तो खाए ही हैं, साथ में ये छोटी वाली rasgulli किस किस को बहुत पसंद है और कौन कौन चाहता है कि उसे घर पे ही बना लिया जाए, बट परफेक्ट कभी नहीं बनती। तो चलिए आज हम लेके आए हैं आपके लिए ये स्मॉल वाली rasgulla. तो दिखाती हूँ आपको कितना सुपर बना है। देखिए अंदर तक जूस से भरी हुई ये स्मॉल रसगुल्ले। आधा लीटर दूध ले रही हूँ, दो कप यानी आधा लीटर दूध ले रही हूँ यहाँ पे। फुल क्रीम मिल्क ले लीजिए और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ आपको सिरका, एक चम्मच सिरका और बाकी पानी ऐड करेंगे हम इसमें। तो दो चम्मच पानी ऐड कर लीजिए। दूध मेरा पहले से उबला हुआ है, तो दूध अगर पहले से उबला हुआ है ना आपका, तो बस उंगली लगा के देख लीजिए कि गर्म हो गया है, जिसमें उंगली डुबा सकें। अगर उबाला है तो उसको ठंडा करिए, तब तक ठंडा करिए जब तक आपकी उंगली उसमें ना जाए। फिर इसको फाड़ लेंगे और पंद्रह मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। और उसके बाद जब पनीर सेट हो जाएगा ना, फिर इसको इसमें निकालेंगे और अच्छे से करेंगे वॉश और निचोड़ लेंगे और इसको दस मिनट के लिए मैं टांग दूंगी। देखिए ठंडे पानी में भी डिप कर करके मैं निकाल रही हूँ ताकि इसमें सिरके की कोई खटास ना रहे। सिरका नहीं है तो आप इसको टाटरी से या नींबू से भी फाड़ सकते हो। तो ये दस मिनट हो चुके हैं। देखिए पनीर कितना अच्छा निकला है, बहुत छोटू सा बना के दिखा रही हूँ। इसको जो हमारी हाथ होता है ना, उसकी हथेली की हेल्प से इसको करेंगे मैश। तो हथेली, ये देखिए यहाँ से हथेली, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है, बस इसको स्मूथ होने तक, ताकि इसमें जो आ, हमें दरारें होती है, छिद्रा सा होता है ना, ये वो ना रहे, स्मूथ सा बटरी सा फ्लेवर हो जाए, टेक्सचर हो जाए। एक चम्मच डाल रही हूँ यहाँ पे कॉर्नफ्लोर का। मैदा जो हलवाई है ना वो नहीं डालते हैं, उससे ना गुठलियाँ बन जाती हैं। आधा चम्मच यहाँ सूजी का, बिल्कुल हलवाई की रेसिपी लेके आई हूँ। आधा चम्मच सूजी का डाल रही हूँ और आधा ही चम्मच देसी घी का डाल रही हूँ। ये टिप्स हैं जो कि आपके आएंगी बहुत काम rasgulli बनाते हुए। ये बिल्कुल छोटी सी, मैं तो इसको छोटे होते से rasgulli बोलती हूँ। ये दशहरा या हमारे रक्षाबंधन त्योहारों पे आती हैं। अब जैसे होली आ रही है तो बहुत सारी रेसिपीज़ इस पे बनती हैं। तो ये देखिए इस पे मैं डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर, बहुत थोड़ा सा वन एट स्पून बेकिंग पाउडर का डाला है मैंने। तो उस पर थोड़ा सा पानी डाला है मैंने और इसको गूंथ लेंगे हम अच्छे से। तो एक बहुत ही अच्छा सा फ्लफ़ी सा जो टेक्सचर का डो है वो तैयार हो जाएगा। अभी हमने बहुत छोटी, अभी ना मेरी फिर भी बड़ी रह गई थी, ये देखिए ऐसे खुद ही गिरी जा रही हैं, ये बहुत अच्छा। अब यहाँ पे चीनी ले रही हूँ आधा किलो और 250 ml पानी, यानी कि आधा ही पानी डालेंगे हम, जितनी एक कप पानी डाला है। तो दो कप जैसे दूध लिया था ना तो एक कप पानी का लेना है और छोटी छोटी इसकी लोइयाँ काट लेनी है हमने, बहुत छोटी छोटी। तो ये देखिए इस तरह से हाथ से भी प्रेशर दे के इसको स्मूथ कर लीजिए। तो ये देखिए ये दो दो इकट्ठी भी करके दिखा रही हूँ मैं आपको, दो इकट्ठी भी हो जाती हैं। दिखाती हूँ अभी मैं आपको दो भी इकट्ठी करके। तो ये देखिए इस तरह से भी हो जाती हैं। देखिए ये भी साइज़ थोड़ा बड़ा ही रह गया था, इससे भी चाहे छोटी कर लीजिए आप। देखिए मेरी मिक्स से साइज़ की हैं। एक दो rasgulli के आटे में मैं डालूँगी मैं पिंक कलर और थोड़ा सा एक साइड पे डालूँगी येलो कलर। तो इनको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। पिंक कलर तो ये लिक्विड वाला है और जो येलो कलर है ना वो ड्राई वाला, तो उसमें हल्का सा पानी हाथ लगा के हम कर लेंगे। तो ये बहुत ही कम सा डाला है मैंने। तो ये देखिए इस तरह से डाल लीजिए, कर लीजिए गोल। तो मैंने सोचा ये दो कलर के बना ली जाएं। तो पानी उबल गया है, कुछ चाशनी एक तार दो तार नहीं है, चीनी घुल गई है। तो यहाँ पे रीठे भिगो के रखे हुए थे, जैसे मैंने आपको रसगुल्ले की वीडियो में बताए हुए हैं। स्पॉन्जी बिल्कुल बिना कॉर्नफ्लोर मैदा के हमारे जो रसगुल्ले हैं उसकी रेसिपी भी आप देख सकते हो। और ये छोड़ दिए हैं इसमें, अभी सुनते जाइए कैसे करना है हमने। इसको ऐसे हिलाया और पाँच मिनट के लिए बिल्कुल ढक देना है, हमने बिल्कुल नहीं देखना है। पाँच मिनट के बाद देखिए डबल हो गए हैं, बट चाशनी थोड़ी कम लग रही है। पानी से कड़छी भरिए और इसके ऊपर चला दीजिए। ये देखिए इससे क्या होगा, चाशनी भी कम नहीं होगी और रसगुल्ले अंदर तक चाशनी पियेंगे, क्योंकि चाशनी अगर गाढ़ी हो जाती है तो रसगुल्ले के अंदर चाशनी नहीं जा पाती है। ऐसे ही हम दो दो तीन तीन मिनट तक ये करते रहेंगे और तब तक हम करते रहेंगे जब तक रसगुल्ले बिल्कुल पानी के अंदर ना चले जाएं, मतलब कुक होएंगे तो रसगुल्ले पानी के अंदर जाएंगे, नहीं तो ऊपर ही तैरते रहेंगे। तो ये मैं पानी ऐड करे जा रही हूँ थोड़ी थोड़ी देर बाद। ये प्रोसेस आपने 15 से 20 मिनट तक करना है। जब ये रसगुल्ले हमारे कुक हो जाएंगे ना, बिल्कुल अंदर तक छुप जाएंगे ये रसगुल्ले। तो ये देखिए ये काफ़ी मैंने इस तरह घुमा घुमा के इसलिए कर रही हूँ ताकि रसगुल्ले टूटे नहीं। तो ये देखिए ये पानी के अंदर जा रहे हैं रसगुल्ले, कड़छी में निकाल के देख लीजिए। ये प्रोसेस आपने देखा, मैंने बहुत बार किया, पाँच से छः बार ये प्रोसेस किया। तो ये देखिए अब बन गए हैं हमारे रसगुल्ले। तो मैंने थोड़ा सा केवड़ा एसेंस डाला है, बहुत ध्यान से डालिए अगर एसेंस डाल रहे हैं। और इनको ऐसे मैंने छान लिया है, दो घंटे रखने के बाद छान लिया। और ये देखिए कितने सुंदर से सुपर्ब से रसगुल्ले हमारे बनके तैयार हैं। थोड़ा सा जो कलर था वो फैल गया, येलो सारे ही येलो हो गए हैं। तो ऊपर से कोकोनट का डेसिकेटेड जो कोकोनट यानी बुरादा डाल दिया है। और ये मज़ेदार से रसगुल्ले ठंडे करके करिए इंजॉय। और ये देखिए अभी मैं आपको काट के भी दिखाने वाली हूँ कि कितना सुपर्ब सा अंदर तक जूस इसने पी लिया है। बस इसको थोड़ा फ्रिज में रेस्ट होने के लिए ज़रूर रख दीजिए ताकि ये अंदर तक रसा है जो पी सकें। तो ये देखिए कितना सुपर्ब सा है ना, कितना देखिए स्पॉन्ज देखिए आप अंदर तक। तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching, stay blessed.